हेलो एवरीवन आजम शिक्षा ने देशाले हिंदी की पत्रीका करेंगे जो कि क्रम संक्या 120A है 29 नवंबर की है नमस्ते प्यारे बच्चों आशा करते हैं आप सभी स्वास्त होगे तो आप सभी के लिए आजम कुछ कोश्या सनाए हैं जो कि रिकैप्चुलेशन वरक्स्षीट में आपके आए हैं तो आजम इनको डिसकस करेंगे और सही आंसरों को जानेगे तो नीचे दिएगा इस शब्दों में से व्यावार शब्द का अड़ तो व्यावार शब्द क्या होता है व्यावार का मतलब किसी कि संग आप कैसे रह रहे हैं इस कि संग आप कैसा आप बढ़ताव कर रहे हैं भाई को नारियल का दाम दो रुपे बताया हूं अब इस चिन का अर्थ क्या ही है यह क्या एक डंडा है जो की हमारा किसमें लगता है जब कोई सेंटेस जो होता है सिंपल वो खतम हो जाता है यह हमारा पूर विरांग चिन अब निवन में से चिन का प्रियोग होता है दुख असचर्य खुशी गिरना आदी को प्रकट करने के लिए कौन सा होता है कुछ इस तरह का सायन होता है यह कौन सा होता है विस में आदी वो दक्चे ने अब भीकू भाई का स्वाभाव कैसा था वो दानी थे दान दे देते थे खरची ले थे खरचा करते थे कंजूस थे या कारे कंजूस अब सुनीता को अमित कहां पर मिला था बाजार में खेल के बैदार में घर पर ये स्कूल में वो से मिला था बाजार में अब आंगे पाठ के अधार जो था बीकु भाई वाला उस पर प्रश्ट है सुनीता कौन कौन से काम स्वैम करती थी कपड़े बदलना और उते बैनना ओठ वाले और गुर्ण सवार ने भीकु भाई से क्या वादा किया कि अगर उन्होंने नारियल का पेर नहीं छोड़ा तो वह उसे रुप्या दे के मंडी में क्या-क्या विक रहा था आलू बिक्रेते टमाटे विक्रेते कादा मतलब प्याज विक्रेते मटर व विक्रेती और बंदगों भी बेक रही थी तो आप इस तरह से अंसर लिखके वरक्षीट कंप्रीट करेंगे अब हम मिलेंगे अगली वरक्षीट के संतब तक के लिए बाए चैनल को लाइक सस्क्राइब